Hello everyone, welcome to a new video. तो यह है Pulsar 150 2013 मॉडल। तो टैंक में बहुत बड़ा डेंट था, आपने देखा है। तो हमने क्या किया, पहले जो पुलर होता है डेंट पुलर, उससे इसको खींचा जितना हो सके। उसके बाद पुट्टी फिलिंग करके इसको हमने शेप में लाया हूँ। तो पुलर का मेरे पास तो पुलर है नहीं, मैं किसी और जगह से करवा के लाया हूँ, तो इसलिए उसका वीडियो शूट नहीं कर पाया। तो इसके बाद हमने इस पर टू के एपॉक्सी प्राइमर डाला है। उसके बाद एपॉक्सी प्राइमर को 400 ग्रिड से अच्छी तरह से सैंडिंग करके लिया है। तो अभी हम अप्लाई कर रहे हैं इस पर बेस कोट। तो देखिए, अगर आपको बाइक के टैंक का डेंट निकालना है तो बहुत से तरीके हैं डेंट निकालने के लिए। जो सबसे बेस्ट तरीका है वो है पुलर से खींचना। पुलर से खींचने से क्या होता है, बाइक का टैंक डैमेज नहीं होता। किसी किसी बाइक के टैंक में हम क्या करते हैं, वो एल शेप का एक टूल आता है, वो घुसा के भी डेंट को ठीक कर सकते हैं। लेकिन पल्सर के टैंक में ये नहीं होगा, क्योंकि पल्सर के टैंक में वो घुसेगा नहीं, उसका डिज़ाइन अलग है। तो आप जिस मेथड से भी डेंट निकालना चाहते हैं निकाल सकते हैं, लेकिन सिर्फ एक चीज़ नहीं करना है, टैंक को काटना नहीं है। बहुत जगह पे टैंक को काट के फिर डेंट ठीक करके फिर उसमें ऑयलिंग करता है, लेकिन उससे गड़बड़ क्या होता है, टैंक के अंदर रस्टिंग हो जाता है। बाहर में तो हम पेंट मार देते हैं, लेकिन अंदर वाला जो सेक्शन होता है उसमें रस्टिंग शुरू हो जाता है। तो ये जो बाइक है ये मैं फुल रिस्टोर कर रहा हूँ, तो फुल वीडियो कुछ दिनों बाद आएगा। आज सिर्फ हम टैंक का वीडियो डाल रहे हैं। तो हमने क्या किया है, बेस कोट के ऊपर स्टिकर अप्लाई किया है जैसे हम हमेशा करते हैं। उसके बाद अभी हम क्लियर कोट अप्लाई कर रहे हैं, टू के क्लियर कोट अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद हम इसको 2000 से थोड़ा सेंडिंग करेंगे। सेंडिंग के बाद हम इस पर करेंगे डिटेलिंग। डिटेलिंग मतलब मीडियम कंपाउंड, फिर फाइनल कंपाउंड। उसके बाद हमारा टैंक एकदम रेडी हो जाएगा। तो मुझसे कुछ पेंटर भाई लोग पूछते रहते हैं कि मैं ऐसा फिनिश कैसे लाता हूँ, इतना अच्छा फिनिश। तो इस अच्छा फिनिश लाने का जो मेन सीक्रेट है वो पहला है आपका गन अच्छा होना चाहिए, ब्रांडेड वाला होना चाहिए, ये पहला सीक्रेट है। और जो दूसरा सीक्रेट है वो है पेंट का ब्रांड। अच्छा ब्रांड का पेंट यूज़ करना है तो अच्छा फिनिश आएगा। आप सस्ते के चक्कर में जाएंगे तो पेंट का जो लाइफ है वो भी कम रहेगा और फिनिश भी अच्छा नहीं आएगा। तो हमारा टैंक बिल्कुल रेडी हो गया है, एकदम नए जैसा हो गया है। लेज़र एडिशन का स्टिकर हमने अप्लाई किया है कस्टमर के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे डेंट था, देखिए आपको अभी पता भी नहीं चलेगा इस पर इतना बड़ा डेंट था। तो बाइक का फुल रिस्टोरेशन का वीडियो बहुत ही जल्द आएगा। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, और अगर आप फुल वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं, तो आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।